हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं placenta previa कितने प्रकार के होते हैं। तो placenta previa तीन प्रकार के होते हैं। पहला है मार्जिनल placenta previa, जो ये आप फर्स्ट इमेज देख रहे हैं, ये आप इसको देख सकते हैं। ये फर्स्ट इमेज ये placenta previa, marginal placenta previa है। ये सेकंड वाला आपका पार्टियल placenta previa है और ये थर्ड वाला आपका ये कंप्लीट placenta previa है। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो आपका पहले जो मार्जिनल placenta previa है, इसको हम बोलते हैं कि ये थोड़ा सा एकदम सर्विक्स के पास पास दिखेगा, जैसे कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, ये सर्विक्स से अभी टच नहीं है, ठीक है। तो इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे the placenta is marginal touching of the internal os but no partial or complete covering the internal os, that is called marginal placenta previa. और आप जो दूसरा देख रहे हैं, ये है आपका पार्टियल placenta previa. इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे the partial placenta previa is the placenta part the placenta partial coverage your cervix, that called that is called partial placenta previa. ये जब थर्ड इमेज देख रहे हैं, ये आपका पूरा देख सकते हैं, ये पूरा ये कवरिंग किया हुआ है, देख सकते हैं आप। और ये इसमें आप मार्जिनल देख सकते हैं कि अभी आके टच नहीं हुआ है। और ये पार्टियल में देख सकते हैं आप, ये सर्विक्स के पास थोड़ा सा टचिंग है और ये कंप्लीट है, देख सकते हैं आप, पूरा कंप्लीट देख सकते हैं इस वीडियो में, पूरा कंप्लीट है, देख सकते हैं ये पूरा कंप्लीट कवर किया हुआ है। तो इसको हम कंप्लीट placenta previa कहेंगे। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे the complete placenta previa is the placenta is complete covering your cervix, that is called complete placenta previa, जो आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। तो मार्जिनल में आप देख सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से आपको हमने इस इमेज में दिखाया है, जो कि आप देख सकते हैं ये placenta है, ये यहीं तक आके रुक गया है और यहाँ से आपका सर्विक्स चालू है, देख सकते हैं आप, ये इंटरनल ओएस है। और ये जो आपका पार्टियल देख रहे हैं, ये यहाँ आके टच कर रहा है, देख सकते हैं। और यहाँ पे सर्विक्स है, ये आप देख सकते हैं। और ये कंप्लीट placenta previa है, देख सकते हैं। और ये सर्विक्स है, देख सकते हैं, तो ये कंप्लीट है, तो इसको हम कंप्लीट placenta previa कहेंगे, इसको मार्जिनल placenta previa कहेंगे, देख सकते हैं आप फर्स्ट वाले को। और इस सेकेंड वाले को हम पार्टियल placenta previa कहेंगे और ये थर्ड वाले इमेज को कंप्लीट placenta previa कहेंगे। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।